Hello Friends Welcome to my channel Purple Creations Please Subscribe our channel and don't forget to hit the bell icon Hello Friends Welcome to my channel Purple Creations आज इस वीडियो में आपके लेए एक लेडिस सॉक्स लेके आई हूँ यह मैंने दो गडर का बनाया है और इसके लिए मैंने 10 नमबर की निडल यूज की है यह मैंने यहां से स्टार्ट किया है और यह साथ नमबर का साइज है अगर आप छोटा बनाने चाहते हैं तो यह चीज आपको कम रखनी पड़ेगी अगर छे नमबर का बनाना है तो यह चीज कम रखनी इसको है ना जो हम बढ़ाते हैं तो इसको कम करना पड़ेगा है यह इकह May मैंने यहांसे सटाट किया है और फिर आगद यह दोने तरफ से फंदि बढ़ते हैं को इसके लिए मैंने यह दिखित यह तेरा फंदो से स्टाट किया है तो मैंने यह एक मैंने बूंती हम इनको मैं सीधा-सीधा खूनें गी कि बजू हुए नब यहा हुए है प्रस्टों कम्प्लीट होगे दोनों तरफ से मैं सिधा ही बुनूंगी से इस तरह किसी लाइन बनती जाएगी इस चार लाइने बनाएंगे मैं चार लाइन बनाने के बाद मैं आपको दिखाती हूं अब इसके बाद हम उनके पंच फंदे बढ़ाएंगे तो पहले पांच फंदे में सीधे बुन लेती हूं सीधी रो में सारे फंदे सीधे ही बुने जाएंगे पांच फंदे मैंने बढ़ा लिए अब इसके बाद मैं एक फंदा बढ़ाती है ऐसे इस साइड में बढ़ा लिए फंदा और बाकी ये पांच इदर छोड़के जो तीन फंदे हैं सीधे बुन लेती है एक दो तीन तीन फंदे बुनने के बाद मैं एक फंदा फिर यहां बढ़ा देती हूं तो दोनों तरफ से एक एक फंदा बढ़ गया और पांच फंदे ही सीधे बुन लेती हूं यह देखें, यह राइट साइड है, इसमें मैंने दोनों तरफ एक एक फंदा बढ़ा दिया है, अब रॉंग साइड पे हम, पहले पांच फंदे हम सीधे बुन लेंगे, एक, दो, तीन, चार, और ये पांच, पांच फंदे हमने सीधे बुन लिये, और बीच के जो फंदे हैं, पहले तीन थे अर दो एक एक बढ़ गया, तो पांच फंदे होगें, पांच फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच ये बीच के पाँच बंदे मैंने सीधे बुन लिए अब ये साइड के जो पाँच बंदे इन्हें फिर मैं सीधा बुन लेती है ये रॉंग साइड है अब फिर हम राइट साइड पे आ गए है साइड की पाँच फंदे पहले मैं सीधे बुन लेती हूं पांच फंदे मैंने सीधे बुन लिए फिर एक फंदा बढ़ा देती हूं और बीच के ये फंदे हैं ये सीधे बुन लूँगी पांच फंदे बुनने के बाद जो पांच फंदे इधर के हैं उससे पहले एक फंदा यहां बढ़ा लेती है तो देखिए जहां तक हमें इसकी लंबाई रखनी है वहां तक हमें दोनों साइट से एक एक फंदा बढ़ाना है और ये side के 5 फंदे 5 ही रहेंगे इन्हें पांच फंदे 2 तरफ से सीधह ही बूने जाएंगे तो इस तरीके से बीच में ऐसे आ जाएगा मैं आपको दिखाते हूं यह देखे side के जो हम 5-5 फंदे रखने रहें वो इस तरीके से बढ़ें दोनों तरफ से यह देखे इस तरीक से यहां तक बढ़ेंगे अब इसके बाद मैं रॉन शाइट गुन लेती हूँ इसकी फाच फंदे सीधे गुनने के बाद जो बीच के हैं वो सारे फंदे उलटे गुने जाएंगे कि यहां तक बुनने के बाद अब यह पांच फंदे इन्हें में सीधा बुननूंगी यह देखे रॉंग साइड होगे अब राइट साइड पर मैं इसको अब मैं इसका ब्लैक एंड वाइट कलर से ब्लैक कलर से इसका पैटन डालती है कि पहले पांच फंदे हम सीधे बुन ले दें हैं कि पांच फंदे सीधे बुन लिया फिर एक फंद हमने बढ़ा लिया है इसके बाद एक फंदा मैं सीधा बुन लेती हूं और इसके बाद मैं ब्लैक कलर से एक फंदा सीधा बुनती हूं इसको सीधा बुन लिया एक मैं क्रीम कलर से बनाती हूं एक फंदा इसके बाद तीन फंदे ब्लैक कलर से इसको मैं नॉट लगा देती हूं अब मैं तीन फंदे ब्लैक कलर से बनाती हूं एक फंदा मैं क्रीम कलर से बुन लेती हूं और एक जो फंदा मैं बढ़ाना है उसे मैं ब्लैक कलर से बना लेती हूं इस तरीके से और बागी ये पांच फंदे सीधे बुने जाएंगे ये देखे इस तरीक से स्टार्टिंग ऐसे होगी अब इसके बाद रॉंग साइड पर पांच फंदे मैं सीधे बुन लेती हूं ये पांच फंदे सीधे बुन लिया है अब ये जो तीन फंदे थे इसको मैं ये क्रीम कलर का भी मिला के चार फंदे कर देती हूं ब्लैक और दो ये वाले क्रीम कलर के एक और दो और ये तीन फंदे चार हो दाएंगे एक दो तीन ये चार और उसके बाद फिर दो फंदे क्रीम कलर से एक और ये दो और फिर अगला फंदा है इस वह ब्लैक अलर से बना लेती हूं ये देखिए इस तरीके से ये पैटन बनता जाएगा और ये पांच फंदे सीधे बुन लेती हूं अब इसके बाद देखिए पांच फंदे में पहले सीधे बुन लेती हूं जो साइड के हैं वह पांच फंदे सीधे बुने जाएंगे दोनों साइड से ये पांच फंदे बुन लिए इसके बाद एक फंदा एक फंदा बढ़ेगा हर सीधी से लाई पे एक फंदा बढ़ेगा अब इसके बाद हम पांच फंदे वाइट कलर के बुनेंगे ये दो हैं और तीन है इनको वाइट क्रीम कलर कर देंगे और इस ब्लैक को ब्लैक ही बुनेंगे अभी इसको और फिर पाच फंदे हम पाच फंदे हम क्रीम कलर से इसको फिर हम ब्लैक ही बुनेंगे वाकी ये वाले फंदे हम क्रीम कलर से और एक फंदा यहां से हम बढ़ा लेते हैं उसके बाद पाच फंदे हम क्रीम कलर से अब हम रॉंग साइट पे हैं रॉंग साइट पे देखिए इस तरीके से पाच फंदों को पहले हम सीधा बुन लेते हैं अब हम जो हमने ये ब्लैक बुना इस इसको अगला फंदा ब्लैक कर देंगे इसको क्रीम कर देंगे देखिए इस तरीके से एक दो तीन तीन फंदे क्रीम कलर के फिर एक फंदा हम ब्लैक कलर का बनाएंगे और फिर उसके पाथ पांच फंदे हम ये क्रीम कलर से बनाएंगे एक दो तीन चार और ये पांच फिर अगला फंदा हम ब्लैक कलर का और फिर हम एक फंदा ये हो गया पूरा ये पांच फंदे रहागे इसे हम सीधा बुन लेंगे इस तरीके से एक दो तीन चार और ये पांच अब राइट साइट पे रहाएं राइट साइट पर फिर हम पांच फंदों को सीधा बुन लेते हैं और फिर एक फंदा हम बढ़ाएंगे एक फंदा हम ब्लैक कलर से बनाएंगे इसको ऐसे बढ़ा देते हैं और बाकी ये पांच फंदे हम फिर क्रीम कलर से बुन लेते हैं एक दो तीन चार और ये पांच इसको हम ब्लैक कलर से बुनते हैं पांच फंदे हमें क्रीम कलर के एक ब्लैक का अब हम फिर पांच फंदे क्रीम कलर से एक दो तीन चार और ये पाँच इसके बाद फिर एक फंदा बढ़ेगा तो ये बलैक कलर से ही बढ़ेगा अब इसके बाद ये पाँच फंदे हम फिर क्रीम कलर से बुन लेते हैं एक दो तीन चार और पाँच इससे पैटन आगे बढ़ता जाएगा मैं और बताते हूं आपको अभी अब इसके बाद हम जो रॉंग साइड पर ये हमारा एक फंदा था इस साइड के हमें इसको मिला के चार फंदे बनाने हैं और ये बीच के दो सफेद फिर एक मिलाके एक ये है और तीन मिलाके इससे चार बनाना है पहले हम पांच फंदे सीधे बुन लेते हैं चार पांच फंदे हमने बुन लिये पर इसके बाद हम चार फंदे बलैक कलर के बनाएंगे ये चार फंदे ये देखें नहीं इधर नहीं इधर दो फंदे सीधे आने थे इधर के चार फंदे ये इस साइड में हमें बनाने तो एक दो तीन चार फंदे बलैक बनेंगे और ये दो दो बीच में क्रीम कलर के एक और दो अब फिर हमें चार फंदों को बलैक बनाना है एक दो तिन और यह चार फिर इसके बाद दो क्रीम एक दो फिर ये चार बलैक एक दो तीन और चार फिर दो अभी नहीं है फिर इसके बाद हम पांच फंदे क्रीम कलर के बुनेंगे यह साइड के सीधे बुने जाएंगे अब हम राइट साइड पर आगे हैं तो हमें यहां पर यह देखें अब यह चार फंदे हैं तो हमें बीच के तीन फंदे ब्लैक बनाने हैं एक क्रीम एक ब्लैक एक क्रीम तो जी किस तरीके से अब यह पांच फंदे में पहले सीधे बुन लेती हूं एक पांच फंदे सीधे बुन लिया है अब मैं इसमें से एक फंदा बढ़ाती हूं तो क्रीम कलर से बढ़ाऊंगी वह और इनमें तीन फंदे मैं ब्लैक कलर से बना लेती हूं एक दो तीन अगला फंदा क्रीम से अगला ब्लैक और फिर क्रीम तीन फंदे मैं ब्लैक फिर क्रीम एक फंदा क्रीम एक फंदा ब्लैक और फिर एक फंदा क्रीम इसके बात फिर मैं ब्लैक बनाऊंगी ये दो फंदे ब्लैक बनेगी क्योंकि एक बढ़ाऊंगी एक बुना है और ये बढ़ाके ये दो फंदे बन गए अब पाँच फंदे मैं सीधे बननूंगी एक, दो, तीन, चार और ये पांच इस तरीके से अब इसके बाद जो हमारे ये बीच के तीन फंदे है ना इसको हम इस साइट के बढ़ा के एक चार कर देंगे और बीच के दो सफेद क्रीम इस तरीके से देखे पहले पांच फंदे तो मैं सीधे बुनूँगी फिर एक फंदा में इसको फिर इसके बाद बढ़ाने नहीं आपर इसके बाद ये दो फंदे हैं इसको मैं बीच का इस डिजाइन आपको तीन फंदों के 6 फंदे कर लोंगे और दो फंदे क्रीम किलर के एक नए दो इन दो 真的 के पिछ बीच बाला बिल्कुन सही फंदे इससाही बुल लेते हैं अब हम राइट साइट पर हैंगे अब हम फिर यहां जो एक फंदा इससे हम ब्लैक करेंगे ऐसे फंदे क्रीम कलर से, यह सब क्रीम कलर के बुलिए जाएंगे तो यह पाच फंदे बीच के हम क्रीम कलर के एक फंदा ब्लैक यहाँ पर मैंने बनाया था, यहां से特 sexually करी थी। तो 5 फंदे क्रीम कलर के एक ब्लैक दिखाती हूं आपको बनांके पांच फंदे मैंने सीज़े बुन लिये फिर एक फंदा मैंने बढ़ा दिया और ये अब ये तीन फंदे भी क्रीम गलर के हो जाएंगे ये देखें एक दो तीन और ये ये वाला लास्ट का फंदा ब्लैक है ये ब्लैक ही बुना जाएगा इस तरीके से अब ये वाला बीच का पैटन लिकुश ही आएगा पांच फंदे हम क्रीम कलर से बुनेंगे यह पांच और फिर एक फंदा ब्लैक का इस तरीके से इस रों में पांच फंदे क्रीम के और एक ब्लैक का यह पांच फंदे हमने यह देखें क्रीम से बुन लिया अब जो हमें फंदा बढ़ाना है उसे हम ब्लैक से बना लेते हैं तो यह पैटन के अंदर भी आ blunt इस तरीके से हम उसको कैसे है अब पांच फंद हमें सीधे बुलने निया कि फ्रेटर्न यही से स्टार्ट हो जाएगा एक हमने यह ब्लेक करा था पांच क्रीम और एक ब्लेक अब चुर्ब इससे अगला फंद हो जाएगा और पांच क्रीम फिरशी अगली क्रों में से अगला फंदा भ्लlor याहती में आपको नब करहां और अब आप हम आरखे एक अब अब aráधर और और यह समय करीम 3 कि आप और कि पांच फंदे को भी हम क्रीम बना ले यह बना लेते हैं आप को यह द जो क्रीम कलर से चार पाँच अगला फंदा ब्लैक कलर का और फिर पाँच फंदे क्रीम कलर से एक दो तीन चार पाँच फिर अगला फंदा क्रीम कलर का एक दो और यह पाँच फंदे हम सीधे बुन लेंगे इस तरीके से यह पैटर्न आगे बढ़ता जाएगा एक बारा और मैं बताती है आपको फिर पाँच फंदे क्रीम कलर से देखे पाँच फंदे पहले मैं सीधे बुन लेती हूं और फिर एक फंदा इसके बढ़ा देती हूं अब फिर हम यह दो फंदे क्रीम कलर के बना के अगला वाला फंदा ब्लैक बनता है तो इसे ब्लैक बना देती हूं और पाँच फंदे फिर क्रीम कलर से पाँच फंदे बना लिए मैंने इसके बाद इससे अगला फंदा इससे ब्लैक बनाओंगे फिर पाँच फंदे क्रीम कलर से अब इससे अगला फंदा यह ब्लैक इसको क्रीम कलर से अब इसको एक फंदा में बढ़ा लेती है इसमें क्रीम कलर का इसमें पाँच फंदों को सिधा बुन लेती हूं इस तरीके से फंदा आगे बढ़ता यह पैटर्न आगे बढ़ता जाएगा मैं और बताती है इस तरीके से पांच फंदे पहले मैं सीधे बुन लेती हूं अब इसके बाद यह जो हमारा फंदा है एक जो हमने बढ़ा है बलैक स्कोंने चार कर देघ게 इस साइड में बढ़ाने तो देखिये एक फंदा है इस साइड तीन हो जाएंगे डो सफेद हो जाएंगे फिर जो जाएंगे तो मैं आपको बताती हूं पांच मैंने बुन लिये अब इसके बाद चार फंदे ये ब्लैक के हो जाएंगे एक दो तीन और ये चार बीच के दो फंदे हम क्रीम से एक दो फिर चार फंदे ब्लैक से एक, दो, तीन, चार इसके बाद बीच के दो चार ब्लैक एक, दो, तीन, चार और दो, क्रीम यह वाला ब्लैक बन जाएगा और पांच फंडे हमारे यह साइड के हैं, जो इन्हें हम सीधा बूलने के हैं इस तरी के से यह दिए अब यह फिर इसी तरह से रिपीट होता रहेगा यहां तक मैंने बना के आपको दिखा दिया है इस रो तक यह जो यहां से यहां तक मैंने बना के आपको दिखा दिया है इसके बाद यह फिर यह वाला बनेगा यह वाली यह वाली तो इस तरह से यह रिपीट होता रहेगा अब यह चार हैं चार फंडे तक बना दिया है इसके बाद यह तीन हो जाएंगे है एक क्रीम एक black एक क्रीम फिर तीन इसीisesti बीच वाले पैटन को ध्यान से धेख नहां है ताकि इसी तरही साइट के दो फंदे बढ़ते रहते हैं वह पैटन थोड़ा कम जादा होता रहता है तो बीच वाली जो है पैटन उसको ध्यान रखना है इसमें और फिर इससी तरहिके से यह एक बार और मैं इस लाइन को बता देती हूं आपको यह पांच फंदे सीधे पांच फंदे सीधे इस तरहिके से इसके बाद यह वाला फंदा बनेगा करीम कलर का मैं एक फंदा बरेक्स को बढ़ा देती हूँ बढ़ा दिया अब्ये क्रीम कलर का पर यह बीच का ब्लैक किह पिर इसके बाद यह करीम और तीन ब्लैक एक, डू, तीन इसके बाद ये क्रीम फिर बीच का ब्लैक और ये क्रीम फिर तीन ब्लैक इसके बाद ये क्रीम फिर ब्लैक फिर क्रीम और तीन ब्लैक एक क्रीम और फिर ब्लैक से मैं इसको एक फंदा जो बढ़ाना आता है ब्लैक से बनाती हूं ताकि पैटन सही बंद चलता रहा आगे और बाकि ये पांच फंदे साइट के हैं जो इने सीधा बुन लेती है कि ये पैटन आगे बढ़ता जाएगा अब मैं इसको अ- जहां तक आपने रखना आए इसकी लंबाई आगे पणजे की तो दोनों तरफ से लंबाई इतनी रखी है तो दोनों तरफ से मैंने ये फंदे बढ़ाएं है अगर आपको छोटा बनाना है तो यह कम करना पड़ेगा अब इसके बाद मैंने यह वाली रो यहां से काउंट करना है एक दो तीन चार पांच तेईस लाइने बनाई है यह जो है गुल्टी लाइन है तेईस है उसके बाद मैं इस पंदे बनाना बंद कर दूगी फिर मैं आपको बताती है जब तक यह पैटन बनाती है पूरे उस पर पंजे बर यह देखिए आगे का पोष्टन एक ग्वां कम्प्लीट हो गया है यह देखिए यह देखिए आगे का यह वाला जो पंजा है यह कम्प्लीट हो गया शमारी इसके बार ब्लैक कलर के दागे को उनकों में कुट कर देती हैं और अब यह देखे, यहां से यहां से यहां तक का पोइशिन होगा, अब यह वाला पोइशिन चलेगा इसका सोल है जो आदा, वह मैं आपको बनाना बताती हैं, यह वाला सोल बनेगा, देखे इसके लिए, क्रीम कलर की उन्स से भी बनेगा, तो मैं आपको यह दिखाती है, यह पांच फंदे जैसे बुनने जा रहे हैं हम वैसे बुनेगे, अब फंदे बढ़ना बंद हो जाएंगे, पांच बंदों को हम बूल लेते हैं पहले इसके बाद ये पूरी रोह हम सीधी बूल लेते हैं इसको मैं इसके साथ नौट बाल देती है कि यहां से यहां तक मैं पूरी रोह कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ रखिए रोह यह मैंने कंप्लीट कर लिए अब इसके बाद रॉंग साइड पर पहले हम इन पंदों को काउंट कर लेते हैं और जो बीच के 13 फंदे हैं अब उनके आसपास से ही घटाना है तो यहां मेरे 23 फंद इदर है 23 फंद इदर है बीच के 13 फंदे हैं तो यह 13 फंदे जो हैं इस तरीके से यह देखिए ये तेरा फंदे ही बीच के रहेंगे बागी आस पास के दोनों तरफ से एक इक घटता जाएगा और इधर तक पूरा घटेगा जब तक कि तेरा फंदे ना रह जाएगे यहां तक तेरा फंदे रह जाएगे पहले मैं आपको ये बता देती है है अब ये रॉंग साइट से बना रही है तो रॉंग साइट से पहले मैं कि पाच पंदे पहले सीधे बना ले दूए है लाट पास पंदे बन गया है अब मैं टोटल पहले 23 फंदे साइट के बुन ले दी हूं ये मुट रिम नूँ तो कर दो कर दो कर दो एक साइट ये मैंने 23 फंदे बुन ली है अब बीच के जो 13 फंदे पहले मैं उनको उनमें से 12 फंदे बुन लेती हूं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा और इस तेरे मैं फंदे को इस से लाई के जो पहले फंदे से मिलाते हुए दो का एक बनाना है इस तरह इस से घड़ा दिया हमने एक फंदा अब हम इसको इन फंदो को छोड़ देंगे, 23 फंदो को एक घड़ गया तो यह 22 रह जाएंगे, इसको इजरी सोड़ देते हैं और इस लाई को टर्न कर लेते हैं अब इसी तरह से इस से लाई को यह से 13 फंदों में से 12 फंदे बुनके 13 फंदे को हम तुस्स लाई के पहले फंदे से मिलाते हुए दो का एक बनाना है तो इस तरह दूसरे तरफ कभी एक घड़ जाएगा एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, घ्यारा, बारा अब यह 13 फंदा है ना इस सलाई के पहले फंदे से मिलाते हुए इसको दो का एक बैट लूप से घटाना है अब हमें इन फंदों को भी सोड़ देना और सलाईयों को टर्न करते हुए इनको बूल लेना है 12 फंदों को बूलने के बाद 13 फंदे से मिलाते हुए दो का एक कर देना है यह देखिए दो का एक कर दिया हम इन फंदों को दो का एक तो तेखिए इस तरीके से यह दोनों तरफ से घटते जाएंगे और हमें यह सारे फंदे ही घटाने दोनों तरफ के जब दोनों तरफ के सारे फंदे घट जाएंगे तो यह तेरा फंदे ही बचेंगे इस तरी इसे यह देखिए यह देखिए दोनों तरफ से फंदे घटते हुए आ रहे हैं तो इस शेप में यह बनता जाएगा और लास में तेरा ही फंदे बचेंगे तो यहां तक मैं घटा के इतना बनाने के बाद आपको दिखाती हूँ यह देखे मैंने यहां से फंदे घटाते हुए यहां तक ले आई हूँ यह सोल का हिस्सा है और इसमें जितने फंदे यहां थे इतने ही फंदे यहां रहे गे दोनों तरफ से घड़ा दिया मैंने यह वाला इस तरीके का यह पोजिशन बन गया है आगे का यह वाला इससा बन गया यह वाला अब हम यहां से अब हम यहां से फर्स्ट लाइन थी यहां से हम फंदे उठाएंगे देखें इस तरीके से मैं इसको कट नहीं करते हैं यहीं से ले लेती हूं थोड़ा लूज करते हूं इसको मैं ले लेती हूं एक दो इस तरीके से एक बर ऐसे लिया एक पर इसको मिलाते हूँ ऐसे ले लिया यह पर ऐसे ले लिया और यह वर्शको मिलाते हूई पर दो घरेंग। यहां से यहां तक मैं फंदे उठाऊँगी यहां तक मैं फंदे उठा के आपको दिखाती हूं यहां से यहां तक मैंने फंदे उठा लिए और यह टोटल 24 फंदे है इसके बाद यह जो 13 फंदे है मैं इनको बुल ले दियू तो यह फंदे मैंने अधर बूल लिया अब इसके बाद यहां से यहां तक मैं 24 फंदे उठाती हूँ इसके लिए मैं एक एक्स्ट्रा नीडल लगा लेती हूँ यह पॉइंटेड यह वाले नीडल देखें इस तरीके से मैं यहां से देखें यहां से स्टार्ट करती हूँ मैं एक यहां से यहां तक मैं फंदे आपको यहां से यहां तक फंदे उठाके आपको दिखाती हूँ अब यहां से यहां तक मैंने 24 फंदे उठा ली है अब मैं इसको बुलना स्टार्ट करूंगी तो सबसे पहले मैं रॉंग साइट से बुलती हूँ पहला फंदा बगर बुलना उतारा और पांच फंदे पहले जो साइट के हम बनाते हैं उसे मैं सीधे बुल लूँगे दो तेन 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 चार और यह पांच फंदे अब मैं सारे फंदे और यहां के 5 फंदे छोड़ते हुए सारे फंदे उल्टे बनुगी इस तरीके सी यह देखिए अब हम यह वाला हिस्सा स्टार्ट कर रहे है तो पहले 5 पंदे यह किनारी वाली यह बनेंगे इस तरीके सी किनारी बनती जाएगी तो पहले मैं यह एक और Senhor करके बताती कि यहां से यहां तक मैं बुं के लाते हैं पाच फंदे में सीधे बुने में पांच फंदे इन्हें इन्हें ताप बुन लेकर और सीधा बुनदें रॉनक साइड से भी सीधे बुने जाएंगे अब इसके बाद हम राइट साइड पर आगे हैं तो देखिए पहले पांच पंदे तो मैं सीधे बुन लेती है सीधे तरफ से सीधा ही बुना जाएगा यह पांच पंदे मैंने सीधे बुन लिए एक पंदा मैं और इसी कलर का बुन लेती हूँ अब मैं ब्लैक कलर का मूल लगाऊंगी यहां से यह वाला पैटन स्टार्ट हो जाएगा तो देखिए यहां से बनाने के बाद मैं इसको एक फंदा मैंने क्रीम से बना लिया एक फंदा मैं ब्लैक कलर से बनाओंगी इसके बाद पिर एक क्रीम कलर और फिटीन फंदे ब्लैक से एक क्रीम एक ब्लैक और फुर तीन यह क्रीम एक क्रीम और इसके बाद तीन ब्लैक जैसा कि मैंने यहां से स्टार्ट किया था यह पैटन अब इसी तरीके से यहां पर बनेगा इस्टार्टिंग से एक और इसा ही यह पैटन अभिछ तर्ब्नेगा यह complete कर लिए मैंने अब इसके बाद मैं इसके हील बनाओंगी यह हीछ कि यह दो कलर के पैटरन था इसको मैंने आप आफ कट दिया झाय की अब इसको मैं अब एक सिंगल कलर से लेटमार तो पीछे इस तरिके से अब मैं सारा कि यह पूरी डो में क्रीम कलर से बुनती है कि पांच फंदे सीधे ही जैसे बुने जाते हैं वैसे बुने जाएंगे और पूरी रो वैसे सीधी बुने जाएगे कि अब लगा देदी है कि हम यह पूरी रोज सीधी बुनके और रॉंक साइट से उल्टी बुनके पूरी कंप्लीड करके मैं आपको दिखाती हूँ अब यह देखे दो रोओ मैंने कंप्लीड कर लिए एक सीधी तरफ से कुठी तरफ से अब इसके बाद मैंने यह पंदे काउंट कर ली हैं तो विए टोटल साथ फंद एँशे अब मैं बीच में आठ फंद रखूंगी जिसकी हील बनेगी आठ फंदे घटेंगे और बागी 26 पंदेदर रहें 26 पंदेदर देखे किस तरीकिसे मैं बनाता हूं 26 पंदेदर इस तरफ के 26 पंदे बुन लिए और इस तरफ के 26 पंदे इन्हें नहीं छेड़ेंगे इन्हें नहीं बुनेंगे और 8 पंदे बीच के हम घटाएंगे तो सबसे पहले देखे फर्स प्रो में मैं एक फंदा ऐसे घटा देती हूं सीजी तरफ से और फिर इसको यहां से टर्न कर लेती हूं इन फंदों को नहीं बुनना है फिर उंप्री सराई बुनने के बाद अब मैं फिर सीजी स्लाई बुन लेती हूं सीजी स्लाई में पहले छब इसकों दे बुन लेती हूं किस्ट कोई में भुनखे उंगे बुना है नहीं सीजी सीजी से चांता है आप स क्रीजी स्लाई ल INF पति शोंड़िए झ grease धर किस्ट कणता हूं ंल UP सीजी स्लाई मारी वाहा से आरे बुन ह grantsों इस ब्रूप बुनने के बाद मैं इसके साथ एक मिला के से ढख गढ़ा देती हूं तो आठ फंदे में से दो फंदे घड़ गए अब इसे में पलट लेती हूं मैं उल्टी बुन लेती हूं इसी तरह 8 भंदे घटाने हैं आठ फंदे घटाके मैं आपको बताती हूं कि यह देखिए यह आठ फंदे भीच के घटा दिये मैंने अब इस तरीके से यह इसा हो जाएगा इसकी हील बन गई है अब हम क्या करेंगे इन दोनों से लाइयों को इस तरीके से कर लेते हैं यह आदे आदे फंदे आगे अब हम इनको एक और नीड़ल लेकर इस फंदो को बंद कर देते हैं इस तरीके से यह देए एक फंदे इधर कर लिया और एक फंदे इधर कर लेती हैं और एक इधर कर तो तीन फंदे एक साथ बंद करूँगी मैं इस तरह से तरह से फिर ऐसे तीन फंद एक साथ एक उस सलाई का लोंगी इदर और एक उस सलाई का और एक जद्जो में घटा के आ रहा है तीन होगे फंद ही है तीन फंदों का एक बना दूंगी इस तरह से यह बंद होता जाएगा इस तरह से यह बंद हो रहा है और मैं यहां तक बंद करके यह आपको कम्प्लीट करके भी दिखाती हूं कि अगरे कंप्लीट हो गया